हेई गाईज, so you are watching beast mantra vlogs, back to another video और दोस्तो अगर आप लोग power lifting करते हो, अगर आप लोग heavy lift करते हो अगर आप लोग हपते में एक दिन भी ज्यादा से ज्यादा बजन उठाते हो तो ये वीडियो होने वाला है आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरत मन्त क्यों? क्योंकि दोस्तो आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ एक ऐसे medicine के बारे में, जो अगर by chance कुछ heavy lift करते हो आप लोगों को इधर से उधर हो गया, कहीं पे ज्यादा injury या कहीं पे muscle pain या कहीं पे relief नहीं मिल रहा है तो एक ऐसा दवा है दोस्तो, जो दवा लेने के बाद या आप लोग लगभग 7 दिन, 8 दिन अगर वो दवा यूज करते हो तो आप लोगों का muscle relaxation भी होगा और आप लोगों का muscle recovery भी होगा और उसके साथ साथ pain भी गाइब हो जाएगा और दोस्तो, वीडियो के पहली में आप लोगों को एक बात बता दू जो लोग चैनल में नए आए हो वो 25 व्लोग को जल्दी से subscribe कर दो और bell icon को दबा दो क्यूंके gym related, fitness related, food related, diet related, everything इस चैनल में आप लोगों को मिलेगा और दोस्तो, और एक बात, मैं आज जो medicine के बारे में बोलने वाला हूँ वो medicine कोई pain की लग नहीं है तो दिल थामके बैठो कौन सा है वो medicine इसके लिए वीडियो अंतक देखना पड़ेगा तो चलो दोस्तो, वीडियो शूल करते हैं तो गाईज, जैसे कि मैं बता रहा था असल में यह जो medicine है यह मेरे को कैसे पता चला और यह medicine use कितना दिन से मैं कर रहा हूँ फिर किसने मेरे को यह suggest किया तो यह पहले मैं थोड़ा पता देता हूँ कुछ दिन पहले से मैं ऐसे जिम में heavy workout कर रहा था और behind an egg press मार रहा था थोड़ा heavy बजन से तो उसके बाद से जो मेरा left shoulder है वो थोड़ा move नहीं कर रहा था तो थोड़ा pain भी हो रहा था जो lateral part है वहाँ पे थोड़ा pain हो रहा था मैंने massage, stretching, foam rolling सब कुछ ही लगभग किया लेकिन तीन दीन चार दिन हो जाने के बाद भी ओ जगा थोड़ा जकड़ा हुआ था लग रहा था के थोड़ा stiffness है तो उस हिसाब से मेरे को थोड़ा हलका फूल का डर भी लगा के यार को इंजूरी ना आ गया हो क्योंके वजन थोड़ा हेवी था 120-130 किलो से मैं लिफ्ट कर रहा था बिहाइंड अन एक प्रेस मार रहा था चर्क चल रहा था तो इस हिसाब से फिर आया मेरा एक दोस्त जो दोस्त के मारे मैं पहले बता दू दोस्त का नाम है रिपन और उसका भी YouTube चैनल है मैं आप लोगों को दिखा देना चाहता हूँ Armbeast Vlogs नाम का उसका YouTube चैनल है देखलो दोस्तों मैं लिंक डेस्क्रिप्शन में दे दूँगा जो जो अभी भी Armbeast Vlogs को सस्क्राइब नहीं कियो वो लोग भी सस्क्राइब कर देना जरूर जरूर मेरे जितने ओडिएंस है वो सब Armbeast Vlogs को सस्क्राइब करना सपोर्ट दिखाना ये बंदा भी जिम रिलेटेड वीडियो बनाते है बहुत हल्फुल है बहुत नॉलेजबल बंदा है मेरे भाई के जैसा है मेरे दोस्त के जैसा है एसे ही कभी-कभी होता है तो आप दो दिन के लिए वर्काउट बंद रखो और आपको मैं एक मेडिसीन बोड रहा हूँ वो मेडिसीन शॉप से जाके आप लेके आप यूज करके देखो फिर मेरे को बताओ के भाईया कैसा रिजल्ट हुआ तो as it is वो भाई मेरा बहुत ज्यादा नॉलेजबल है और वो मैं अपने आप से डिसकेशन करता ही रहता हूँ के भाई ये वो ये वो तो भाई के कहने से मैं दो दिन तीन दिन तक वर्काउट बंद रखा और भाई ने जो मेडिसिन बोला वो लेया के मैं जस्ट फ्री डेज खाया अफ्तर लंच फ्री डेज मैंने इंटेक किया और दोस्तों अन्विलिबिबल तरीके से मेरा पेन पुरा रिलीव हो गया फिर मेन जो स्टोरी है यहां से स्टार्ट होता है फिर मैं समझा के वह भाई ने मेरे को जो मेडिसिन दिया वह पेन की लड़ था तो मेरे को ऐसा ही लग रहा था कि पेन की लड़ है भाई तो इसलिए पेन को मार दे रहा है तो फिर धिरे-धिरे अपना वह ट्रेनिंग भी स्टार्ट कर रहा था दर्द भी कम हो रहा था मैंने उसको बोला भी के भई मेरा तो मेरा तो पेन बंद हो गया तो अब फिलाल बंद रखता हूं बोला है आप भई यह भई सब्दहों करके ह Está तो हम लोगों के लिए muscle relaxation बहुत important चीज है, हर बो बंदा जो heavy lift करता है, हर बो बंदा जो serious workout करता है, उसका हपते में एक से दो बार, या पंदरा दिन में लगभग दो, या तीन बार भी आप लोग कर सकता है, वो आपके muscle stiffness के उपर depend करता है, massage चाहिए चाहिए दोस्तों, सीध workout कर पा रहा हूँ, कुछ दिन पहले 250 kg का deadlift लगाया जिम में, फिर 160 kg का bench लगाया, अभी पूरा ठीक हूँ, तो दोस्तों, मेरे को पता है, आप लोग दिल थाम के बैठे हो, के बंदा बके जा रहा है, medicine का नाम नहीं बोल रहा है, तो medicine का नाम अभी बोलूंगा, थोड़ा थोड़ा सबर करो, थोड़ा सबर करो, medicine का नाम जो है, वो मैं खा रहा हूँ, और अभी यह देख सकतो, आप लोग 5 खा लिया, अभी 5 है, medicine का नाम यहां पर कितना साफ आएगा, मेरे को पता नहीं में साइट में दे दूँग, आप लोग देख लेना, medicine का नाम है दोस्तों हाइफिनीक MR, ठीक है, यहां पर I think नहीं आ रहा है, हाइफिनीक MR, medicine का नाम है दोस्तों, ठीक है, हाइफिनीक MR नाम का medicine है, जो के बहुत ही easy available है, medicine shop में आप लोगों को अराम से मिल जाएगा, MRPB इसका 10 का साइट 75, 80 के आसपास इसका MRPB आ जाएगा, और आप लोग, जो लेकिन छोटा मुटा जो सब muscle fatigue recovery के लिए, आप यह दवा ले सकते हो, मेरी guarantee है, आप लोग यूज करके देखो, बहुत ही अच्छा दवा है, मसल relaxation के लिए बहुत ही अच्छा, और एक बर मैं नाम बता देता हूँ, हाइफिनीक MR, इसका नाम है, और साइड में मैं फोटो द मैंने, आप लोगों को अगर है, ऐसा muscle fatigue हो गया, या लगड़ा है कि थोड़ा pain हो रहा है, तो आप लोग ही इसको यूज करके देख सकतो, बहुत ही अच्छा, और बहुत ही तगरा result आप लोगों को मिलने वाला है, तो दोस्तो, Beast Mantra Vlogs का हाच का वीडियो इतना ही, एक informative वी आप जल्दी एक नए वीडियो में, Beast Mantra Vlogs में, तब तक, stay healthy, stay tada, bye bye, take care